आज हम जानेंगे ध्यान की गहराई में जाने के लिए ध्यान के पहले कैसी तैयारी करनी चाहिए। तो ध्यान करने से पहले ध्यान की पूर्व तैयारी करनी बहुत ज़रूरी होती है। अगर हमें भीतर की शक्तियों को जगाना है तो बिना तैयारी किए अगर ध्यान करेंगे तो कुछ ही दिनों में ऊब जाएंगे और फिर गलती ध्यान में निकालेंगे। जैसे कहीं जाने से पूर्व तैयारी करनी होती है, वैसे ही भीतर के जगत में प्रवेश करने के लिए कुछ तैयारी सबको करनी होती है। तो सबसे पहले शरीर को साधे योग और प्राणायाम से। अगर शरीर सधा हुआ नहीं है तो आप ध्यान में लंबे समय तक बैठ नहीं पाएंगे। कभी पैर मोड़ना, कभी हाथ हिलाना, कभी खुजली करना इत्यादि शरीर की चंचलता से ध्यान में विघ्न बाधा उत्पन्न होती है। जितनी शरीर की हलन चलन होगी, एकाग्रता भंग होगी, इसलिए शरीर को साधने की बात कही जाती है। ध्यान जब लगे तो ऐसा लगे कि व्यक्ति मूर्ति जैसा स्थिर हो जाए, कोई हलन चलन नहीं। इस तरह की स्थिरता होने पर ही आंतरिक शक्तियाँ जागृत होती है। आंतरिक शक्तियाँ बाहर प्रकट होने के लिए बैठी है, पर ये मन, वचन और शरीर की चंचलता इन शक्तियों को रोके रखती है। इसलिए अगर कोई इन पर विजय पाने में सफल हो जाता है तो वो बहुत कुछ प्राप्त कर लेगा। इसलिए सही ध्यान करने के लिए शरीर को साधना, शरीर पर विजय प्राप्त करना बहुत ज़रूरी है। शरीर को साधे बिना जो ध्यान होता है वो काम चलाऊ होता है, कुछ समय का रिलैक्सेशन होता है, उसका वास्तविक फल नहीं मिलता, वास्तविक फल से हम वंचित रह जाते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।